आज का lecture more of a revision of characteristic strength of concrete पर है और उससे जुड़े कुछ सवालों पर। अगर आपको कोई अनवांटेड नॉइज़ आए तो सॉरी, अभी नेबर में, मेरे नेबरहुड में कंस्ट्रक्शन चल रही है तो शायद आपको कुछ आवाज़ आ सकती है। सो गाइज, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है for M twenty five concrete mix, अगर standard deviation sigma four mega pascals दिया हुआ है तो हमें टारगेट मीन Compressive स्ट्रेंथ यानी कि एफ एम फाइंड आउट करना है। अब ग्राफ से हम जानते हैं कि F C K is given by F M minus one point six five sigma. तो इस सवाल में हमारे पास सिग्मा है, हमारे पास एफ सी के है क्योंकि एम ट्वेंटी फाइव का ग्रेड ही एफ सी के होता है, तो बस हमें simply F M find out करना है। So this was a basic question. Now the second one is, second one is for M twenty concrete, what is the number of cubes having 28 day compressive strength greater than 20 MPa out of 100 cubes? Now to attempt this question, we must have idea about our FCK कि 28 दिन की Compressive स्ट्रेंथ दरअसल मतलब क्या है इसका। जैसा कि हम जानते हैं कि हम जब, जब भी हम कंक्रीट को टेस्ट करते हैं तो पहले क्योरिंग होती है उसकी 28 डेज़ में। सबसे पहले आप मोल्ड्स में कंक्रीट को एक क्यूब, क्यूबिकल शेप देते हैं, फिर उसके बाद आप उसे 28 दिन पानी में क्यूरिंग के लिए रखते हैं ताकि हाइड्रेशन प्रोसेस हो, बोग्स कंपाउंड बने और कंक्रीट अपनी ऑलमोस्ट 99% स्ट्रेंथ गेन करता है 28वें दिन में, ऐसा कोड कहता है। आप इससे पहले नहीं, इससे पहले के टाइम में यानी कि 14 डेज़ में या 7 डेज़ में टेस्ट नहीं कर सकते कंक्रीट की स्ट्रेंथ, क्योंकि ये प्रिस्क्रिप्शन है कोड की, I S four five six की। So what happens is, code ये बोलता है कि मान लीजिए आपने एन नंबर ऑफ सैंपल्स लिए कंक्रीट मिक्स के और उसका ग्राफ आपने प्लॉट किया उन एन नंबर ऑफ सैंपल्स, मान लीजिए ये एन नंबर ऑफ सैंपल्स हैं, एन नंबर ऑफ सैंपल्स हैं ये, इन N number of samples for example यहाँ पर 100 मान लीजिए आप, इन 100 सैंपल्स का आपने फिगर ड्रॉ किया Compressive स्ट्रेंथ के साथ।
तो जब आप ये ग्राफ ड्रॉ करते हैं कंक्रीट स्ट्रेंथ का फ्रीक्वेंसी के साथ, तो आपको एक नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व मिलता है। और इस नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व में जो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी होती है उस कंक्रीट स्ट्रेंथ को हम मीन टारगेट स्ट्रेंथ बोलते हैं, यानी कि एफ एम। और कोड डिफाइन करता है कि कैरेक्टरिस्टिक Compressive स्ट्रेंथ वो स्ट्रेंथ है जिसके नीचे सिर्फ 5% सैंपल्स आएंगे और 95% सैंपल्स की स्ट्रेंथ fck से ज़्यादा ही होगी। इन दोनों का डिफरेंस के सिग्मा होता है, जहाँ के 1.65 होता है। तो क्वेश्चन ये बोल रहा है कि कितने नंबर ऑफ कंक्रीट क्यूब्स की, मान लीजिए ये fck यहाँ पर जैसा कि क्वेश्चन में एम ट्वेंटी दिया हुआ है, तो ये fck इसका 20 होगा। Let me just show you this question in a better way. तो सवाल ये पूछता है, ये हमारा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व है और ये हमारी टारगेट मीन स्ट्रेंथ यानी कि एफ एम, और ये हमारी फ्रीक्वेंसी है सैंपल्स की, और ये डिफाइन किया गया है कोड के द्वारा कि वो स्ट्रेंथ जिसके अंडर सिर्फ 5% सैंपल्स आते हैं हमारे, जिनकी स्ट्रेंथ fck, ये जो कि इस सवाल में fck कितना है हमारा, क्योंकि एम ट्वेंटी कंक्रीट का ग्रेड दिया है तो fck 20 होगा fck। अब इन्होंने ये पूछा है कि what is the number of cubes having 28 day compressive strength, यानी कि एफ सी, क्योंकि कोई भी स्ट्रेंथ हम चेक करेंगे 28 दिन के बाद ही चेक करेंगे, चाहे वो fck हो, चाहे वो एफ सी हो या एफ एम हो। ग्रेटर देन कितने सैंपल्स 20 से ज़्यादा होंगे अगर total sample out of 100 cube, अगर टोटल सैंपल्स 100 क्यूब हैं। अब हमें इसमें कोड की डेफिनेशन में जाना है। इन्होंने ये बोला है कि ये पूरा जो एरिया है, ये जो पूरी एरिया है यहाँ से यहाँ तक, ये वैल्यूज़ 20 से तो ज़्यादा ही हैं, ये पूरा ब्लू वाला एरिया। तो उन्होंने ये बोला है अगर टोटल नंबर ऑफ सैंपल्स इस एरिया में, अगर टोटल नंबर ऑफ सैंपल्स 100 हैं तो कितनों की स्ट्रेंथ 20 से ज़्यादा होगी।
तो वो हम, हमें कैसे पता चलेगा? क्योंकि कोड ये बोलता है कि सिर्फ ये जो एरिया है, ये ऑरेंज वाला, ये 5% एरिया है, क्योंकि कोड की डेफिनेशन ही यही है कि fck वो स्ट्रेंथ है जिसके नीचे सिर्फ 5% सैम्पल्स फॉल करते हैं। तो that means ये तो पूरा ब्लू वाला है पेंडिंग एरिया, ये 95% सैम्पल्स कंसिस्ट करता है। तो therefore number of samples having strength greater than 20 megapascals would be nothing but 95% of total samples. अब सवाल में उन्होंने टोटल सैम्पल्स दिए हैं 100, तो 95% of 100 samples would be nothing but 95. So answer would be nothing but 95. ये होगा आंसर। अगेन फिर हमारे पास एक और सवाल है, for M25 concrete what is the number of cubes having 28 day compressive strength less than 25, again out of 340. अब ये हमारा ग्राफ है, ये हमारा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व, ये हमारा टारगेट मीन स्ट्रेंथ, ये हमारा fck, ये हमारा 25 fck की वैल्यू। अब इन्होंने ये पूछा है कि कितने सैंपल्स की स्ट्रेंथ 25 मेगापास्कल से कम होगी, तो वो ये पोर्शन होगा जो ऑरेंज वाला है, ये कितना है, 5% है, तो therefore 5% of 340 cubes, that would be 5 by 100 times 340, that would be 17 by 10, that would be 17 samples. तो देयरफॉर 17 सैंपल्स का स्ट्रेंथ 25 मेगापास्कल से कम होगा और बची हुई 340 माइनस 17 <clears throat> यानी कि 323 सैंपल्स की स्ट्रेंथ fck यानी कि 25 मेगापास्कल से ज़्यादा होगी। Now the third question is characteristic strength of concrete is, is it higher than average cube strength? Average means FM. Is it lower than average cube strength? Is it same as average cube strength? Or is it higher than 90% of average cube strength? Question में पूछा हमें characteristic strength यानी कि fck. So the from so the so from the graph itself, ये हमारी target mean strength और ये हमारी characteristic strength यानी कि fck. तो clearly fck less than FM है, कितना है exactly? F C K, sorry, F M minus F C K is actually 1.65 sigma, but क्योंकि 1.65 सिक्स फाइव सिग्मा जैसा तो कुछ यहाँ दिया नहीं है, तो F C K is lower than, from the graph, graph itself, the F C K is lower than the average, यानी कि F M. So B is the answer. अगला सवाल है, अगर कैरेक्टरिस्टिक Compressive स्ट्रेंथ यानी कि F C K is defined as that compressive strength is defined as compressive strength such that 10% samples have less strength than FCK। अब देखिए यहाँ पे एक्चुअली मैंने जो ओरिजिनल स्टेटमेंट है कोड की, I S code 456 की, वो तो ये बोलती है FCK वो स्ट्रेंथ है which is defined as compressive strength such that 5% samples have less strength. पर यहाँ पे इन्होंने कोड की लैंग्वेज को चेंज किया हुआ है, इन्होंने यहाँ पे मे बी क्या पता फ्यूचर में हो भी चेंज। तो FCK इन्होंने यहाँ पे डिफाइन किया as compressive strength with such that only 10% samples instead of 5 they have changed to 10%, जो एक्चुअल कोड की लैंग्वेज है। तो अब ये बोल रहे हैं such that 10% samples have less strength than FCK, तो K की वैल्यू क्या होगी, क्या ये इंक्रीज करेगी या ये डिक्रीज करेगी? तो इसके लिए पहले मैं ये मिटा देता हूँ। सो, इसके लिए हमें सबसे पहले ग्राफ ड्रॉ करना पड़ेगा। सो, ये है हमारा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व जो कि बनता है जब हम प्लॉट करते हैं ग्राफ कंक्रीट की स्ट्रेंथ में और number of frequency of samples में, ये फ्रीक्वेंसी में नंबर ऑफ सैम्पल्स। सो ये हमारा टारगेट मीन स्ट्रेंथ है। अब ओरिजिनली कोड तो ये बोलता था कि FCK वो स्ट्रेंथ है जिससे कम सिर्फ 5% सैम्पल्स हैं जिनकी स्ट्रेंथ FCK से कम होगी, जस्ट 5%। बट न्यू कोड ये बोल रहा है, और, और तब कितना डिफरेंस था FM और FCK में, it was K sigma where K was earlier 1.65। Okay, अब इन्होंने शिफ्ट कर दिया है, कोड को चेंज कर दिया है। अब इन्होंने कहा है कि 10% सैम्पल्स होंगे instead of 5। Let us say this is your FCK dash, new FCK, क्योंकि नए कोड के अकॉर्डिंगली फिर कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ भी चेंज होगी। सो, अब 10% है, यानी ये 5% है तो ये भी 5% होगा, दिस इज ऑल्सो 5% ये एरिया।
So now the new difference between <clears throat> new FCK and FM would be, let it be K dash sigma. So from the graph itself you can see that after you have shifted the FCK more towards the FM, the difference between FCK characteristic strength and mean target compressive strength decreases. Clearly K sigma बड़ा है, K sigma बड़ा है K dash sigma से। So what would it mean? इसका मतलब कि जो K की वैल्यू होगी वो डिक्रीज कर जाएगी, तभी ये डिफरेंस कम है। So therefore K would be less than 1.65. That would be the answer. In case इन्होंने ये कहा होता कि compressive strength is defined as that compressive strength should, uh, uh, such, uh, is defined as that compressive strength such that 2% samples have less strength. तो अगर इन्होंने 2% बोला होता तो जो FCK है वो यहाँ कहीं शिफ्ट करता, तो इससे वैल्यू बढ़ जाती। सो इन केस अगर ऐसा आपको सवाल आए तो अगर जो ओरिजिनल कोड का FCK है उस जो 5% पे सिचुएटेड है, अगर उससे इन्होंने बढ़ा के 10%, 6%, 7, 8 कर दिया तो K की वैल्यू कम होगी ओरिजिनल के 1.65 से। और अगर इन्होंने इसे कम कर दिया 3%, 2%, तो K की वैल्यू 1.65 से ज़्यादा होगी। तो ये आपको ध्यान में रखना। अब अगला सवाल है, ये मैंने यहीं पे सॉल्व किया हुआ है। If characteristic compressive strength is defined in such that 50% samples have less strength than FCK, find mean compressive strength. Mean compressive means FM. अगर सिग्मा 4 मेगापास्कल दिया है, अब इन्होंने स्टेटमेंट ही दे दी है कि 50% samples have less strength, तो that means इन्होंने इसे शिफ्ट करके, सो इस सवाल में इन्होंने ये कहा है, ये रहा हमारा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व, ये है हमारा original mean strength, target mean strength, और ये है हमारा एज पर I S code जो हमारा FCK define होता है 5% samples. Now they have said that F C K is defined such that fifty percent sample have less strength. तो यानी कि ये पाँच परसेंट से इन्होंने शिफ्ट करके, क्योंकि ये शुरू से लेकर ग्राफ एफ एम तक फिफ्टी परसेंट होता है, तो इन्होंने नया एफ सी के सिचुएटेड कर दिया है यहाँ पर एकदम एग्जैक्टली एफ एम पर, एफ सी के डैश। सो अब ये पूछ रहे हैं कि मीन Compressive स्ट्रेंथ क्या होगी एम ट्वेंटी फाइव की एज पर न्यू ग्रेड। तो अगर तो आपने डिफाइन ही एफ सी के को नया ऐसे कर दिया है कि it is situated at the middle of this graph, that is 50% samples have less strength. So the new FCK would nothing would be nothing but itself the target the target mean strength, the average strength. So therefore नया FCK FM के बराबर ही हो जाएगा। तो अगर नए कोड में ये ये कहते हैं कि M25 concrete का ग्रेड है, यूजुअली जब हम M25 M10 देखते हैं तो हम बोलते हैं कि ये FCK है, बट क्योंकि अब इन्होंने डिफाइन ही ऐसा किया है कि the compressive strength is such that the F fifty percent sample have less, तो यही एफ सी के अब एफ एम बन जाएगा, जो कि हमने ग्राफ से, क्योंकि इस जो इन्होंने नई लैंग्वेज या नया मान लीजिए कोड को इन्होंने ऐसा चेंज किया कि ये फाइव परसेंट से सीधा फिफ्टी फिफ्टी परसेंट पे इसे शिफ्ट कर देते हैं, तो नया एफ सी के ही एफ एम बन जाएगा। तो therefore the new mean strength would, the new mean strength, जैसे कि सवाल में पूछा है find mean compressive strength, that new mean strength would itself be twenty five, hence the answer would be 25 megapascals. Okay, so ये हमारे सवाल थे। अब let's go into some basics. This would be more for the beginners rather than someone who has already been in studies from past 1, 2 or 3 years. So guys, we uh, this is uh, so as I said, this is more for beginners. You can skip this this part from here if you are not into ये काफ़ी basic मैं यहाँ पे continue करूँगा. So this is more for beginners. So as you are aware of these two terms in uh, concrete, this is RCC and PCC. RCC stands for reinforced cement concrete, whereas PCC stands for plain cement concrete. Now, when we had plain cement concrete, why at all did we go for reinforced cement concrete? That's what we are gonna see here. <clears throat> Reinforcement kya hai? What is reinforcement? We'll go into that later, but let us first know why at all reinforcement. Okay, why at all reinforcement? <clears throat> So here is a diagram of a simply supported rectangular beam which is having a point load at its center. So what would happen? It would sag. Sag करेगा, जैसा कि हम सब जानते हैं, इस लोड के अंडर।
<clears throat> और कुछ ऐसा एग्जैगरेटेड शेप इसका बनेगा सैगिंग में। एग्जैक्टली ऐसा नहीं होता है, क्योंकि इतना लोड अगर इतना बेंड करने लग जाए बीम तो फिर क्या ही डिज़ाइन किया है हमने। But this is just for us to understand it simply. So what happens is every part above neutral axis of this beam goes under the goes into the compression, and every part below this neutral axis goes into the tension. Now this bending, uh, let's see first the, uh, properties of concrete. Okay, now in properties let us see the stress strain curve of concrete, क्योंकि एज इंजीनियर्स जब भी हम प्रॉपर्टीज़ में आते हैं आप यूजुअली फाइंड करेंगे सबसे पहले हम लोग स्ट्रेस और स्ट्रेन का, का कर्व ही ड्रॉ करते हैं हर चीज़ का। तो कंक्रीट का जब हम स्ट्रेस स्ट्रेन का कर्व ड्रॉ करते हैं कंक्रीट का, तो कुछ ऐसा मिलता है कंप्रेशन में और कुछ ऐसा मिलता है टेंशन में। सो, इस ग्राफ से हम क्लियरली ये देख सकते हैं कि कंक्रीट कंप्रेशन में फार बेटर है रादर देन टेंशन। टेंशन में तो एक छोटी सी स्ट्रेस वैल्यू पे ही, टेंसाइल स्ट्रेस पे ही ये ब्रेक कर जाता है, बट कंप्रेशन स्ट्रेंथ में काफ़ी देर तक it can sustain compression. So hence concrete has higher compressive strength than tensile strength. So we get three conclusions from these, from the stress strain graph of concrete. The first conclusion is that, that it is strong in compression, which is a posi-, positive point. But the next two things about concrete, that is weak in tension, and the third most, that it is brittle in nature, fails suddenly without any warning. ये तो मेजर नेगेटिव पॉइंट्स हैं इसका। Fail suddenly without warning, you can imagine it as Kit Kat chocolate. Now when you try to break a Kit Kat chocolate, it breaks, it doesn't bend. Kit Kat chocolate bend नहीं होता टूटने से पहले। आप तोड़ने की कोशिश करेंगे, कोशिश करेंगे, सडनली जस्ट नॉक और वो टूट जाएगा, बेंड नहीं होता किटकैट चॉकलेट। उसी तरह कंप्रेशन में या टेंशन में जो हमारा कंक्रीट है ये सडन वार्निंग के साथ एकदम जस्ट टूट जाता है, ये बेंड नहीं होता है। So as I have written here कि be it in tension or be it in compression, failure of concrete is brittle, just like Kit Kat chocolate, and fails without warning. That is, it has brittle failure. So hence, to rectify these drawbacks, we take help of steel. Why steel? इसलिए steel क्योंकि we'll have to see how does steel react in, in tensile force. So to rectify these drawbacks, we take help of steel. Now steel has this special property of yielding, which concrete doesn't have.
From the graph itself, you can see as stress increases, stress goes on increases linearly. Then comes a point which is called as the yield point. There is large deformation for constant stress before the actual failure, before the actual mm, fracture of concrete. So this is where tension has a positive point in comparison to the concrete. Had it been concrete, it would have simply failed here. But this is steel. It doesn't just fails. It will show yielding. It will show large deformation before its failure. Hence, concrete का वो जो negative point है that it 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 breaks suddenly, वो वो steel ले लेता है. Steel will just overcome that property of concrete. This property of yielding is known as ductility. Just like Snickers chocolate. अगर आप Snickers chocolate को pull करेंगे, so before its total fracture, before it's before it breaks itself completely into two halves, you'd see ये खिंचता है, it will yield. So this is how steel yields. Now what is yielding? Yielding is large change in strain for a constant value of stress, which I have told you earlier as well. So अगर आप कंपेयर करेंगे, ये कंक्रीट का रेड में मैंने शो किया है, टेंशन में कंक्रीट बहुत जल्दी फेल कर जाता है और स्टील टेंशन में बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ है स्टील की। Moreover it has yielding, so ये इमीडिएटली ब्रेक नहीं करता कंक्रीट की तरह। So ductile, so the ductility nature of steel gives ample warning. It gives ample warning before failure. So आपको पता लग जाएगा कि बीम गिरने वाली है because it will show you deformation. Had steel not been there, अगर आप प्लेन सीमेंट कंक्रीट की बीम बनाए या स्लैब बनाए, it would just immediately fail with, without letting you know कि हुआ क्या। So both the problems of concrete get solved with steel. That is, it, the concrete was weak in tension, steel is very strong in tension. The concrete used to show brittle failure or sudden failure. So concrete, so uh, steel is not, uh, steel, steel does not show brittle failure or sudden failure. Hence, the need for Y reinforcement in the cement concrete. That's why RCC came into the picture. Let's go back. So whom will we give responsibility of compression? Of course, it would be concrete, because concrete is very good in compression. And to whom will you give the responsibility of tension? That would be steel, because steel is good in tension. Now, here are the two zones which I have divided above neutral axis and below neutral axis. Where would we provide steel? It would be in the zone second. It would be in the zone second where we provide steel, because below the neutral axis it goes under tension and concrete is not good in tension, so we provide steels here.
Now here's a cross section of our RCC beam. The compression is taken by concrete and the tension is now taken, taken by steel. So now what is compressive strength of concrete, FC? It is the stress under which concrete fails under compression. For that we must do testing, because only testing will let us know कि concrete की strength कितनी है compression में. Now if I say concrete is very strong in compression, does it mean कि अगर मैं एक हाथी खड़ा कर दूं बीम पर, would it be able to take that load even if it's compressive strength? No, we don't know. So how much of a strength can a beam, can a concrete take? How do we know about it? We know about it through some testing, and that testing is suggested by the code IS 456-2000. Now also while we do testing concrete की, तो हम ऐसे ही नहीं कुछ एक, एक बर्तन में कंक्रीट उठाकर ले, ले, ले जाएंगे और उसका टेस्ट हो जाएगा, नहीं. There has to be a specific size and shape of concrete for, for, for the testing purposes. So code he suggest करता है कि कंक्रीट का जब टेस्ट करना हो तो क्या साइज होगा, क्या शेप होगी. So what code tells is that compressive strength, uh, we'll test the compressive strength of 28 day cured concrete cube, which has a side of 150 millimeters cube. That means a cube which has a size of 150 millimeters. Sorry, अभी तो cuboid ही लग रहा है, but assume it as if it's a cube. So a cube which has a side of 150 millimeters and which is cured for 28. What is cured? So this is how we do, do curing. From the images you can see that <clears throat> यहाँ पे सबसे पहले ये एक मोल्ड में तैयार कर रहा है कंक्रीट को, कंक्रीट मिक्स को इसने क्यूबिकल मोल्ड में प्रिपेयर कर रहा है. उसके बाद ये क्योरिंग के लिए इसे 28 दिन में, 28 दिन के लिए इसे पानी में रखेंगे so that it gains its strength. उसके बाद ये एक यूनिवर्सल टेस्टिंग मशीन है जिसमें ये लोड डालते हैं और टेस्ट करते हैं कि किस पर्टिकुलर लोड पे इसका फ्रैक्चर, इसका फेलियर होता है. तो क्योरिंग क्या है? That after we cast the concrete we treat it with water. Why? Because cement concrete needs water for hydration. So curing is done for 28 days. Why not 27? Why not 26? Why not 24? Why not 22? Why? Because this is being suggested by code. Code he suggest करता है कि exactly 28 day में आप आफ्टर अट्ठाईस, 28 दिन की एग्जैक्ट क्यूरिंग के बाद ही आप टेस्टिंग के लिए जाएंगे. और कौन सी मशीन हम यूज़ करते हैं टेस्टिंग ऑफ क्यूब्स, क्यूब्स के लिए? This is universal testing machine.
Now, so the strength or stress at which concrete fails in the universal testing machine while testing is FC. ये फ़र्क है FC, fck में और FM में. This is something that you should be aware of. So FC is, FC is was what? FC is just compressive strength of concrete uh, at which it fails it in universal testing machine, whereas FCK is characteristic compressive strength while FM is the mean target compressive strength. Okay. Now <clears throat> the salient features of compressive strength of concrete FC is that we get the compressive strength in 28 day. Now there is another fact that on, on the seventh day itself, the concrete gains 67% of its strength of that in 28 days. तो जो स्ट्रेंथ कंक्रीट की 28वें दिन में होगी, सातवें दिन में वो टू थर्ड यानी कि 67% होगी। तो अगर 28 डे में मान लीजिए 18 मेगापास्कल स्ट्रेंथ है उसकी, तो सेवन्थ डे में it would be 2 by third of 18, that would be 12 megapascals. Now another feature of this compressive strength of concrete is that the cube size has to be 155 millimeters each, which led us to the slenderness ratio equals to 1. 150 mm के क्यूब के साइज का जो Slenderness Ratio होगा वो 1 होगा। Slenderness Ratio क्या होता है वो मैं आपको जस्ट अभी बताऊंगा। Now this test can be conducted on cylindrical specimen as well with dia 150 mm and height 300 mm, which gives slenderness ratio of 2. कुछ स्टेट, कुछ अलग कंट्रीज में सिलेंड्रिकल स्पेसिमेन ही यूज़ होता है, शायद यूएस में। इंडिया में इंडियन स्टैंडर्ड कोड हमें क्यूबिकल शेप सजेस्ट करता है टेस्टिंग के लिए। Now the cylindrical, the cylinder strength is 80% that of cube strength. Why is it so? Because the, the concept is that as the slenderness ratio increases, the strength decreases. And beyond slenderness ratio of 4, the strength is 67% of the cube strength. That means 4 तक ये रिड्यूस करती है ये, उसके बाद Slenderness Ratio of 4 के बाद यानी कि 5 अगर हो Slenderness Ratio 6 7 8 and so on, nearly 67% ही रहती है क्यूब स्ट्रेंथ की। So clearly we can say कि क्यूब के शेप का जो स्पेसिमन है उसका स्ट्रेंथ ज़्यादा है as compare to cylindrical. Slenderness, Slenderness Ratio है क्या? Ratio of height to base width. जैसे कि हमारे पास यहाँ क्यूब है जिसका हाइट 150 mm है और बेस विड्थ 150 है, तो इसका slenderness ratio H by B 150 by 150 would be 1, whereas for that a cylindrical specimen it, it would be 300 height by base width 150, it would be 2. So as we as I said that if slenderness ratio is 1, it would be the 100% strength of a cube strength, and if it goes down, it goes up to 2, it would be 80%. It if it goes up to 3, it would be less than 80%, and if it is 4 or greater than 4, the strength remains 67%. और इसीलिए हम जानते भी हैं कि जब हम डिज़ाइन कर रहे होते हैं, जब हम डिज़ाइन स्ट्रेंथ निकालते हैं एफडी, तो सबसे पहले हम <clears throat> साइज फैक्टर यानी कि Slenderness Ratio वाला एस्पेक्ट लेते हैं तो टू थर्ड लेते हैं हम एफ सी के fck का स्ट्रेंथ, जो कि point six seven F C K हो जाता है। फिर हम फर्दर उसे डिवाइड करते हैं partial factor of safety of concrete 1.5 से, फिर हमारी डिज़ाइन स्ट्रेंथ 0.447 fck या 0.45 fck आती है। तो ये सब कोड की प्रोविजंस है। Now let us see characteristic compressive strength of concrete या ग्रेड ऑफ कंक्रीट। ये मैंने एक डायग्राम बनाया हुआ है एक कंक्रीट मिक्स का, जिसमें मैंने तीन जोन्स बनाए हुए हैं, one, first, second and third, और वहाँ से मैं सैम्पल्स लेना चाहता हूँ कंक्रीट के। सो एक्चुअली में मिक्स कुछ ऐसा दिखता है, जो मैंने डायग्राम की इलस्ट्रेशन बनाई है, ऐसा दिखता है कंक्रीट मिक्स। और मान लीजिए मैंने ये तीन जोन्स बना रखे हैं, पहला, दूसरा और तीसरा। अब जब मैं सैम्पल्स बनाता हूँ इन तीन जोन से, तो जो स्ट्रेंथ आती है इन तीन क्यू इन तीन जोन से बने हुए क्यूब्स के, वो उसमें डिफरेंस मिलता है। अब even though it's one mix, एक ही मिक्स से मैंने बनाया, एक फिक्स क्वांटिटी ऑफ सीमेंट डाला मैंने, फिक्स क्वांटिटी ऑफ सैंड डाला, fix quantity of coarse and fine aggregates डाले और फिक्स क्वांटिटी ऑफ वाटर बनाया, फिर भी इस सेम मिक्स से बना हुआ जो क्यूब है वो अलग स्ट्रेंथ शो कर रहे हैं। Why is it so? This is because concrete is it concrete is a heterogeneous mix. Concrete concrete is not a homogeneous mix. Concrete एक हेट्रोजीनियस मिक्स है। इसलिए जैसे कि आप देख भी सकते हैं, फर्स्ट वाला जोन जो है हो सकता है वहाँ पे सैंड थोड़ी ज़्यादा हो अमाउंट में, जो सेकंड है वहाँ पे हो सकता है सीमेंट ज़्यादा हो, जो थर्ड है वहाँ पे हो सकता है एग्रीगेट्स थोड़े बहुत ज़्यादा हो। तो इस इसी छोटे छोटे डिफरेंस से, क्योंकि ये प्रॉपरली मिक्स ही नहीं होती, कंक्रीट का मिक्स ही हेट्रोजेनस है, डिफरेंस आ जाता है स्ट्रेंथ में। हेंस पहला पहले जोन से निकला हुआ जो सैंपल है वो तेईस मेगा पास्कल स्ट्रेंथ दिखा रहा है, दूसरे से जो निकला है वो चौबीस पॉइंट फाइव दिखा रहा है, और तीसरे से जो निकला है वो ट्वेंटी वन पॉइंट सेवन दिखा रहा है। So different cube strength for from same concrete mix. Now why fck? Why do we need fck? So specimens, even if prepared from the same design concrete mix, exhibit different compressive strength due to heterogeneous nature of concrete. Therefore, one compressive strength is selected for design purpose. हम कोड एक compressive strength को सजेस्ट करता है डिजाइन पर्पस के, के लिए। So what do we do? We prepare ample samples from the same mix, say 100. We get different different cube strength. मान लीजिए कोई 20 है, कोई 21 है, कोई 22 है, 23, 24, और कुछ सैम्पल्स होने के बाद सर्टन वैल्यूज रिपीट होने लग जाती है। मैंने जैसे कि मैंने बोला कि 20, 21, 22, उसके बाद फिर इक्कीस बाईस, उसके बाद कुछ और, फिर इक्कीस बाईस, उसके बाद मान लीजिए बीस आया, तो कुछ वैल्यूज़ रिपीट हो जाते हैं। तो मान लीजिए फॉर एग्जांपल कि तेईस मेगा पास्कल्स के हमें हमें सत्रह सैम्पल्स मिलते हैं, चौबीस पॉइंट फाइव मेगा पास्कल्स के हमें सोलह सैम्पल्स मिलते हैं और twenty one point seven mega pascals के हमें पच्चीस सैम्पल्स मिलते हैं। ये फ्रीक्वेंसी है जो मैं ये बोल रहा हूँ, सत्रह सैम्पल सोलह सैम्पल, यही वो फ्रीक्वेंसी है जो मैं ग्राफ में भी ड्रॉ कर रहा था। And these values 23 megapascal, these are FCK, the compressive strength. Now we draw the curve between frequency of sample and FC, com compressive strength. This, this graph follows the normal distribution curve या फिर Gaussian distribution. And this is how it's it looks like a bell. Now FM is the strength having maximum frequency, जो मैंने पहले भी बताया सवालों में। Now this graph has statistical data, और for statistical data we use standard deviation and we also find the FM. FM कैसे फाइंड आउट करते हैं? इंडिविजुअल जो कंक्रीट सैंपल्स की स्ट्रेंथ है FC1, FC2, FC3 वगैरह वगैरह, उनका sum divided by the total number of sample, जो इस हमारी एग्जांपल में हंड्रेड होगा। और स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड आउट करते हैं हम इस स्टेटिस्टिकल डेटा की, वो कैसे डिफरेंस फाइंड आउट करते हैं इंडिविजुअल जो सैंपल्स हैं और जो मीन सैंपल्स हैं उनका डिफरेंस, उसका square divided by N minus one जो कि नाइन्टी नाइन होगा, उसका root under. So F M हमें देता है मीन Compressive स्ट्रेंथ और सिग्मा हमें बताता है standard deviation. Now ideally we should have gone for mean strength. अगर आपको कोई बोले कि मेरे पास दस सैंपल्स हैं डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रेंथ के, तो आप कौन सा सैंपल यूज़ करेंगे? ऑफ कोर्स आप सोचेंगे कि अलग अलग है, I will use the average one because average one would be the best one. But what happens here is, for example अगर आपके पास पाँच सौ रुपये हैं और आपका कोई दोस्त है जो पार्टी शार्टी बहुत माँगता है आपसे और बिल्कुल आपको छोड़ता नहीं है वो, मतलब एक बार ही शुरू हो गया कि पार्टी दे पार्टी दे, उस दिन आपके पास पाँच सौ है, ठीक है, एंड he said कि मेरे को भाई तू पार्टी करा दे, मेरे को पैसे दे तू, मुझे पार्टी करा। अब आप उसको पाँच सौ का पाँच सौ देंगे या उससे कम देंगे? ऑफ कोर्स रियल लाइफ में आप बोलेंगे यार मेरे पास दो सौ ही है, दो सौ की तेरे को मैं पार्टी करा देता हूँ, तो वो बोलेगा चल भाई दो सौ दे दे। अब दो सौ की पार्टी आपने उसको दी तो G S T V S T लगा के मान लीजिए कि ढाई सौ हो गया। सो अब उसने बोला भाई पैसे तो ढाई सौ हो गए, तो because you had five hundred आपने पचास रुपया और निकाल दिया, बोल बोल दिया कि अरे यार ये पचास रुपये मिल गए मेरे को, हाँ। बट सोचिए इस सेम सिचुएशन में अगर आपने उसे उस दोस्त को ये बोला होता कि मेरे पास पाँच सौ हैं, तो वो पाँच सौ तो लेता, तो जीएसटी लगा के मान लीजिए साढ़े पाँच सौ हो जाते, तो फिर आप पचास रुपये कहाँ से लाते? तो हेंस आप रियल लाइफ में भी एक कॉन्जर्वेटिव अप्रोच अपनाते हैं। सो <clears throat> Same is the case with the codes. Code conservative approach चलाता है। Code wants to take ample precaution, इसलिए वो लोअर वैल्यू बता लेता है स्ट्रेंथ की। So it's a standard thing, be it in a real life, strength हो या मनी हो, we always tell a lower value, we always choose a lower value. So हम एफ एम से यानी कि मीन स्ट्रेंथ से कम वैल्यू लेते हैं to maintain a factor of safety. कितना लेस वो कोड हमें बताता है। तो मान लीजिए ये हमारे मीन स्ट्रेंथ है एफ एम, जो कि 500 सजेस्ट कर रहा है, जो मैंने एग्जांपल दी, और हमने उनको बोला कि नहीं हमारे पास 200 ही है, ये हमने स्ट्रेंथ उन्हें शो की। तो वही कोड भी बोलता है कि even though the mean compressive strength is F M, we choose less than it, we choose F C K. So definition of जो डेफिनेशन कोड की है एग्जैक्टली वो थोड़ी बहुत शशि थरूर की लैंग्वेज है जो ईजिली समझ नहीं आती, काफ़ी complicated English. So the characteristic strength is defined as the strength of material below which not more than 5% of test results are expected to fall. हाँ, आप इसे एक बार पढ़िए, 10 बार पढ़िए, नहीं आता है फर्स्ट बारी में समझ, बट आपको इसे सिंप्लीफाई करने के लिए ये जो स्टेटमेंट है ना, विच नॉट मोर देन, इसे 5% पढ़ना है। So the characteristic is characteristic strength is defined as strength of material below which 5% of the test results are expected to fall. तो यानी कि fck वो है, वो स्ट्रेंथ है जिसके नीचे सिर्फ 5% सैंपल्स आते हैं, सिर्फ 5% सैंपल की स्ट्रेंथ fck से कम है और 95% सैंपल की स्ट्रेंथ fck से ज़्यादा है। It is expressed in newton per millimetre square और मेगापास्कल्स, और fc को ही ग्रेड ऑफ कंक्रीट भी बोलते हैं। जो एम पच्चीस होता है, एम बीस होता है, एटसेट्रा, ये एफ एम पच्चीस में पच्चीस और एम बीस में बीस ही fck है। सो, ये है हमारा नॉर्मल और गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशन कर्व, ये हमारी frequency. So from the graph itself we can see that fck यहाँ सिचुएटेड है और सिर्फ 5% सैंपल की स्ट्रेंथ इससे कम है और 95% की स्ट्रेंथ fck से कम है। तो मतलब ये हमारा 200 रुपये है और ये हमारा 500 रुपये है मान लीजिए। तो इस fck कम स्ट्रेंथ है जितनी हमारी 50% सैंपल्स की तो एफ एम ही है ना, बट हम चूज़ कितनी करते हैं, हम fck चूज़ करते हैं। सो ग्राफ से हम देख सकते हैं कि ये जो डिफरेंस है fck और एफ एम का, वो हम निकाल सकते हैं। fck is F M minus K sigma, और for 5% less than fck, K जो कि प्रोबेबिलिटी फैक्टर है वो 1.65 होता है। सो हेंस fck का फॉर्मूला होता है F M minus one point six five sigma.
ठीक है, बेसिकली ये जो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व है ये आप प्रोबेबिलिटी में पढ़ते हैं तो उसमें ये फैक्टर्स आप निकालते हैं। अगर फाइव परसेंट हो यहाँ पे तो के कितना होगा, अगर टेन हो तो के कितना होगा। तो इधर फाइव परसेंट के लिए के की वैल्यू वन पॉइंट सिक्स फाइव है। सो, आज के लिए इतना ही होगा। बाकी ये क्वेश्चन है जो मैंने शुरू में आपको सिखाया। So it was just a basic revision of I would say cement concrete और RCC और the characteristic strength of concrete. Thank you.